कभी कभी आपका एक गलत कदम या प्रयोग आपकी समस्त अच्छाइयों को ढक देता है। आप हृदय से कितने भी स्वच्छ हो, यदि वो एक भूल सबकी चर्चा का विषय बन जाए तो फिर सब व्यर्थ है। कुछ ऐसी ही घटना घटी है कोटक महिंद्रा बैंक के साथ। नमस्कार, टीएफआई पर आपका स्वागत है और मैं योगेश शर्मा आपको परिचित कराऊंगा Kotak Bank द्वारा यूट्यूबर एवं कथित कॉमेडियन तन्मय भट्ट को अपने विज्ञापन हेतु नियुक्त करने के विवादित निर्णय के बारे में और बताऊंगा कि कैसे ये गलत रीति का परिचायक है। तो अविलंब आरंभ करते हैं। हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक ने एक प्रमोशनल अभियान चलाया जिसे काफी विरोध के बाद वापस भी ले लिया। असल में इस अभियान का एक प्रमुख चेहरा थे तन्मय भट्ट, जो एक चर्चित यूट्यूबर हैं और एक समय एआईबी नामक ग्रुप का कर्ता धर्ता भी था। ये ग्रुप अपने अडल्ट कॉमेडी के लिए सुर्खियों में रहता था और कई बार विवादों के घेरे में भी आ चुका था। साल 2018 में मीटू अभियान के बाद ये ग्रुप बंद हो गया था। तन्मय भट्ट का विवादों से गहरा नाता है। एआईबी के सदस्य होने के अलावा ये कई बार अपने आपत्तिजनक कंटेंट को लेकर सोशल मीडिया पर खूब आलोचनाओं के घेरे में आ चुके हैं। ऐसे में जब कोटक महिंद्रा बैंक ने इन्हें अपने अभियान के लिए चुना तो प्रश्न उठना स्वाभाविक था। एआईबी ग्रुप के सबसे लोकप्रिय चेहरे और एआईबी कंपनी के सीईओ तन्मय भट्ट पर पहले भी कई बार महिलाओं के साथ अभद्रता के आरोप लग चुके हैं। यही नहीं, तन्मय भट्ट ने पूर्व विदेशी मंत्री सुषमा स्वराज को भी अश्लील मैसेज भेजे थे। ये तो मात्र प्रारंभ है। तन्मय भट्ट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आपत्तिजनक तस्वीर पोस्ट करके भी विवादों में फंस चुके हैं। इसके अलावा तन्मय ने दो मिनट के स्नैपचैट वीडियो में क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर और लता मंगेशकर के लिए आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया था, जिसके लिए उसे सोशल मीडिया पर खूब खरी खोटी सुनाई गई थी। उन्हें सोशल मीडिया पर जमकर लोगों का विरोध झेलना पड़ा और खूब ट्रोल भी किया गया था। इतना ही नहीं, एनसीपी ने उनके खिलाफ प्रोटेस्ट किया और उनका पुतला भी जलाया था। इसके अतिरिक्त तन्मय भट्ट के एआईबी ग्रुप का नाम तब सुर्खियों में आया जब साल 2018 में महिमा कुकरेजा नाम की एक कॉमेडियन ने यूट्यूबर उत्सव चक्रवर्ती पर कई सारी महिलाओं को अश्लील मैसेज और फोटोज भेजने का आरोप लगाया था। उत्सव उस समय एआईबी के साथ फ्रीलांसर के तौर पर जुड़े थे और तन्मय भट्ट उस समय एआईबी के सीईओ थे। मगर मामला तब ज्यादा संगीन हो गया जब ये पता चला कि तन्मय समेत एआईबी के कई सारे कॉमेडियनों को उत्सव की सच्चाई पता थी, मगर इसके बाद भी सब उसके साथ काम करते रहे। इसका नुकसान तन्मय भट्ट को भी उठाना पड़ा और उसे कॉमिकिस्तान के दूसरे सीजन के जजेस के पैनल से हटा दिया गया। धीरे धीरे इस ग्रुप की प्रतिष्ठा पर सवाल उठने लगे। एआईबी के गैर जिम्मेदाराना रवैये को लेकर सवाल उठ रहे थे। ये गैर जिम्मेदाराना रवैया एआईबी के अस्तित्व पर खतरा बन चुका था। ऐसे में अंततः एआईबी को बड़ा कदम उठाते हुए कंपनी के सीईओ और को फाउंडर तन्मय भट्ट और को फाउंडर गुरसिमरन खंबा को बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा। तो क्या विवादित तन्मय भट्ट को पुनः मुख्यधारा में लाने का प्रयास है? इस ओर संकेत देते हुए बहुचर्चित अभिनेत्री कंगना रनौत ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि ज़्यादातर दक्षिणपंथी विचारकों के साथ समस्या ये है कि वे वामपंथियों की पसंद को अपनी गलती मानते हैं। कृपया समझें कि तन्मय को उसी ब्रांड मैच के रूप में चुना गया है जिस पर आप आपत्ति जता रहे हैं। चाइल्ड पोर्न की ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिसका प्रमाण आप संयुक्त राज्य अमेरिका के वामपंथी एवं पूरे देश में डेमोक्रेट पार्टी के कारनामों से देख सकते हैं। परंतु कंगना यही नहीं रुकी। उन्होंने आगे ट्वीट किया, सवाल ये नहीं है कि वे क्या कर रहे हैं, सवाल ये है कि हम क्या कर रहे हैं। चाइल्ड पोर्न प्राथमिक कारणों में से एक था जिसके कारण एलन मस्क ने ट्विटर का प्रबंधन संभाला। इस तरह दक्षिणपंथियों को अपने स्वयं के व्यक्तिगत वित्तीय अच्छे लाभ की कीमत पर भी चीजों को बनाने की आवश्यकता है। हमें रणनीतियों, कार्यों की आवश्यकता है। यदि सिस्टम समर्थन नहीं दे रहा है तो हमें इसे व्यक्तिगत रूप से करने की जरूरत है। तो क्या कुछ लोग पब्लिक की कथित शॉर्ट मेमोरी का लाभ उठा रहे हैं? हो भी सकता है। आप स्वयं देखिए, जब कॉमेडियन अदिति मित्तल भी एआईबी संग जुड़ी तो उन्होंने भी इस पूरे मामले पर रिएक्ट किया और सीधे तन्मय भट्ट पर इल्जाम लगाते हुए कहा कि जब वे एआईबी का हिस्सा थी उस दौरान उन्हें कुछ ऐसी बातें कही गई थी कि वे डिप्रेशन में चली गई थी और इतना सहमी थी कि एक साल तक कोई काम नहीं कर पाई थी। उन्होंने इस दौरान कई सारे खुलासे किए थे जिसके बाद एआईबी और तन्मय भट्ट की छवि को और नुकसान पहुंचा था। लेकिन अब तन्मय एक यूट्यूबर हैं जो ठीक-ठाक कमा लेते हैं और तो और एक इन्फ्लुएंसर भी बन चुके हैं, जिसके आधार पर उनके पिछले कर्मों को भुलाकर उन्हें अवसर दिए गए। ये तो वही बात हुई ना कि देश का विभाजन और हम जिन्ना की मृत्यु का दुख मनाएं। ऐसे में क्या उक्त कंपनियों के लिए तन्मय के कांड रात गई बात गई जैसी बात हो चुका है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अवश्य साझा करें।